Okay, welcome to wifistudy 2.0। मेरा नाम शुभम, आपका reasoning mentor. Very good morning to all of you. देखो भाई, आज करेंगे रीजनिंग के कुछ ट्रिक्स या फिर कुछ कॉन्सेप्ट्स की बात। <clears throat> Syllogism एक ऐसा टॉपिक है जो बहुत ज़्यादा ही आ, कह सकते हैं इंपॉर्टेंट भी है, प्लस आप सभी लोगों का फेवरेट टॉपिक भी है। लेकिन उसका जो एक बहुत ज़्यादा क्रूशियल पार्ट है वो है only and only a few. इसमें बच्चा अक्सर कंफ्यूज हो, हो जाता है या फिर उसको कहीं ना कहीं डाउट रहता है, ठीक है। सो इस पूरे के पूरे कॉन्सेप्ट को आज डिटेल में डिस्कस करेंगे। बहुत ही छोटा सा Video है, शॉर्ट Video बनाया है, ठीक है। एक छोटा सा एक कह सकते हैं ग्लिम्स दे देंगे फटाफट से कि ओनली क्या है, ओनली अ फ्यू क्या है, दोनों में डिफरेंस क्या है, दोनों का एक एक एग्जाम्पल के साथ देखेंगे और अच्छे से कॉन्सेप्ट को समझ लेंगे। <clears throat> मेरे बारे में अगर जानना है तो मेरे बारे में आप जान सकते हैं, स्क्रीन पे सब कुछ लिखा हुआ है। मेरा नाम शुभम है, आपका रीजनिंग मेंटोर। ओनली के कॉन्सेप्ट को एक बार समझते हैं फटाफट से, फिर ओनली अ फ्यू पे आ जाएंगे। दो बातें मैं बताऊंगा ओनली के लिए। ओनली को सबसे पहले तो कैसे ड्रॉ करते हैं, ठीक है ना। आपको ये पता होगा, अगर आप सिलॉग्स पढ़ चुके हो तो आपको ये पता होगा कि सिलॉग्स के क्वेश्चंस को करने के लिए कहीं ना कहीं हम बहुत बड़ा एक रोल प्ले होता है वेन डायग्राम का, उसका हम बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। तो ड्रॉ वेन डायग्राम कैसे ड्रॉ करना है ओनली के स्टेटमेंट का, प्लस ओनली को कैसे अप्लाई करना है, है ना, उसका एप्लीकेशन क्या है, वो भी बहुत जरूरी है। तो ये दो बातें हैं ओनली को समझने के लिए। सबसे पहले ड्रॉ करना सीखेंगे, फिर अप्लाई करना सीखेंगे, ठीक है। <clears throat> तो ड्रॉ करने के लिए सबसे पहले ओनली के जो ये डरावने स्टेटमेंट को आप देख रहे हैं, इसको थोड़ा सा चेंज करने की कोशिश करते हैं। आप ओनली हटा ही दो, बात ही खत्म, जड़ से इसको हटा ही दो, ठीक है ना। इसकी जगह पर हम ऑल लगा देते हैं, इतना तो कर लेंगे ना, इसमें कोई तकलीफ नहीं होगी, कोई तकलीफ नहीं होगी। और एक छोटी सी चीज कर देना है, अदला बदली कर देनी है, ए की जगह पर बी और बी की जगह पर ए, ए की जगह पर बी और बी की जगह पर ए। तो अब ये जो स्टेटमेंट कन्वर्ट हो गया, ये कैसे कन्वर्ट हो गया, ये हो गया all B are A, right, इसमें कन्वर्ट हो गया। अब ये एक फेमिलियर सा स्टेटमेंट लग रहा है, ये तो हम देखे हुए हैं, ये हम जानते हैं कि हाँ ऑल बी आर ए कैसे हमें ड्रॉ करना है। अब हम ड्रॉ करेंगे पूरा का पूरा डायग्राम। देखो भाई, ऑल बी आर ए हमने ड्रॉ कर लिया। दूसरा स्टेटमेंट क्या है, सम ए आर सी, वो भी हमने ड्रॉ कर लिया। फिर तीसरा स्टेटमेंट है नो सी इज डी, वो भी हमने ड्रॉ कर लिया। डायग्राम हमने ड्रॉ कर लिया, कोई तकलीफ नहीं है अभी तक। अब इसको अप्लाई कैसे करना है वो भी समझ लो। अप्लाई करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट बात वो क्या है, जितनी बातें मैं बता रहा हूं उनको दिमाग में सेट कर लेना, समझ में आ गया। जो एग्जाम्पल दे रहा हूं उस एग्जाम्पल को सिर्फ इस क्वेश्चन को समझने के लिए इस्तेमाल करना, बाकी किसी डायरेक्शन में मत जाना। फिर से रिपीट कर रहा हूं, जो एग्जाम्पल देने वाला हूं उसको किसी और डायरेक्शन में मत ले जाना, सिर्फ इस क्वेश्चन को समझने के लिए, इस टॉपिक को या इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए ही इस्तेमाल करना, करेक्ट।
<clears throat> एग्जाम्पल थोड़ा सा हटके है, इसीलिए यूज कर रहा हूं ताकि आप थोड़ा सा रिलेट कर पाओ या फिर थोड़ा सा जल्दी से समझ पाओ, ठीक है ना, चीजें जल्दी आपके दिमाग तक पहुंच जाए। कुछ चीजें हैं ओनली में हमें ध्यान रखनी है, ठीक है। वो क्या है कि ये है पहली एंटिटी या एलिमेंट या पर्सन, कुछ भी बोल दो। ये है दूसरी एंटिटी या पर्सन या एलिमेंट, कुछ भी बोल दो, ठीक है। सो जो सेकंड एंटिटी होती है वो बाउंड होती है किससे? बाउंड होती है वो फर्स्ट वाली एंटिटी से। फिर से रिपीट कर रहा हूं, जो सेकंड एंटिटी होती है वो बाउंड होती है फर्स्ट एंटिटी से। इन सिंपल वर्ड्स आप इसको ट्रीट कर सकते हैं as a husband, Indian husband, and इसको आप ट्रीट कर सकते हैं एज अ वाइफ, ठीक है। जहां तक पहुंचाना चाह रहा हूं वहीं तक पहुंचना, उससे भटकना मत प्लीज, मैं फिर से बोल रहा हूं। आपने इसको एज अ ट्रीट किया वाइफ, एज अ ट्रीट किया हस्बैंड। अब ये जो है बी, ये किसी भी और एलिमेंट के साथ रिलेशन क्रिएट नहीं करेगी, ठीक है ना। B is bound with A, B bound हो गई है, वाइफ हस्बैंड से बाउंड हो गई है, वो अब किसी और के साथ रिलेट नहीं कर सकती, वो किसी से बात नहीं करेगी, वो नो टॉक, ठीक है ना। So B is bound with A, वो रिस्ट्रिक्ट हो चुकी है ए के सरफेस में या एरिया में या फिर उसके बाउंड्रीज में। But A is free, A आजाद है, ए आजाद है, वो सी के साथ भी रिलेशन क्रिएट कर सकता है, वो डी के साथ भी रिलेशन क्रिएट कर सकता है। मैं गलत मैसेज पास नहीं कर रहा हूं प्लीज, बस इस क्वेश्चन को समझाने के लिए ऐसा एग्जाम्पल फ्रेम किया गया है, करेक्ट है। सो ए फ्री है सी से भी रिलेट करने के लिए और डी से भी रिलेट करने के लिए, पहली बात। दूसरी बात, ए पूरा का पूरा कभी भी सी या डी से रिलेट नहीं कर पाएगा। क्यों? क्योंकि वो बी को भी साथ में रिलेट कर देगा। फिर समझ रहे कि अगर पूरा का पूरा ए किसी भी एंटिटी के साथ रिलेट किया तो ये पार्ट भी तो रिलेट होगा, राइट। सो क्या होगा कि ए अगर पूरा का पूरा सी में चला जाएगा तो फिर वो बी को भी साथ में लेके जाएगा और वो गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि बी किसी के साथ भी रिलेट नहीं करेगा, ठीक है ना। सो ए का सम पार्ट तो किसी से रिलेट हो सकता है, पूरा का पूरा पार्ट कभी भी किसी से रिलेट नहीं होगा। हां, पूरा का पूरा सी ए में जा सकता है, सी यहां पे बैठ सकता है, पूरा का पूरा डी ए में जा सकता है, डी यहां पे बैठ सकता है। ए के लिए कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है, बस एक रिस्ट्रिक्शन है कि वो पूरा का पूरा कहीं पे नहीं जा सकता, वो आधा अधूरा तो चला जाएगा, उसके अंदर सब आ जाएंगे, लेकिन वो पूरा का पूरा कभी किसी के पास नहीं जाएगा। अब थोड़ा सा एक बार इसके कंक्लूजन्स की तरफ बढ़ते हैं, वो वहां से थोड़ा सा आपको समझ में आएगा। ये एक कंक्लूजन का पूरा सेट दिया है इस क्वेश्चन के बेसिस पे, ठीक है। अब जरा ध्यान से समझते हैं। सम बी आर सी, अगर हम इस ओनली को हटा दें तब सम बी आर सी सी एंड डी हो जाएगा। बोलो हाँ, can't say, can not be determined. But जब ओनली लगा है तो सम बी आर सी क्या होगा? डेफिनेटली फॉल्स होगा। कंक्लूजन के तीन स्टेजेस होते हैं या फिर तीन तरीके से कंक्लूजन रिएक्ट करता है। या तो वो 100% फॉलो करता है, या फिर 100% डज नॉट फॉलो करता है, या फिर वो कांट से की कंडीशन में चला जाता है, राइट। सो ये जाएगा 100% फॉल्स की कैटेगरी। दूसरा वाला देखते हैं, some B R C. Some B R C क्या बोल रहा है? सम बी आर सी भैया फिर से वही बात, सम सी आर बी अगर सी, डेफिनेटली फॉल्स है, सम बी आर सी भी डेफिनेटली फॉल्स है। क्यों? क्योंकि बी किसी से भी रिलेट नहीं करेगा। Some C R B definitely false. Some D R B, फिर से बी किसी से भी रिलेट नहीं करेगा। सम बी आर डी, ये भी किसी से भी रिलेट नहीं करेगा। ऑल ए आर बी, अभी मैंने बताया था आपको कि ए पूरा का पूरा सी में या डी में नहीं जा सकता, पहली बात। दूसरी बात, यहां पे तो बी से रिलेट हो रही है। आपने बोला है सर बी ए के साथ रिलेट होगा, बी बाउंड है ए के साथ, मतलब ए और बी पूरा का पूरा मिल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। लेकिन हमने कहा ऑल ए आर बी, यहां पे समस्या खड़ी हो जाएगी, क्योंकि अगर पूरा का पूरा ए बी के अंदर गया तो वो किस पार्ट को लेके जाएगा? वो इस सी को लेके जाएगा, और जैसे ही ये सी बी से रिलेट करेगा ए का भांडा फूट जाएगा। तो इसीलिए उस, उस, उस एग्जाम्पल से थोड़ा सा आप रिलेट कर पाओगे कि भाई ए पूरा का पूरा बी में नहीं जा सकता, क्योंकि वो अगर चला गया तो सी को साथ में लेके जाएगा, आधा पार्ट इतना तो लेके जाएगा ही ना, भांडा फूट जाएगा, कलेश हो जाएगा। तो यहां पे ये कैंसिल हो गया। ऑल ए आर बी कभी नहीं हो सकता, डेफिनेटली फॉल्स, ठीक है। All A can be B, definitely false है, पॉसिबिलिटी तो वैसे भी गलत हो जाएगी, सी एंड डी की ही पॉसिबिलिटी सही होती है ना, तो ये जब डेफिनेटली फॉल्स है तो ये भी गलत हो गया। All A R C, sorry all A can be C, फिर वही बात, अगर ए पूरा का पूरा सी में जाएगा तो बी को साथ में लेके जाएगा, फिर से ए का भांडा फूट जाएगा, ठीक है ना। सो बी कहीं ना कहीं बहुत बड़ा रोल प्ले कर रहा है, क्यों? क्योंकि बी बाउंड हो गया ए के साथ, अब वो ए को थोड़ा थोड़ा रोकेगा जरूर, थोड़ा थोड़ा उसको रोकेगा जरूर कि वो ए पूरा का पूरा सी में ना जाए, ए पूरा का पूरा डी में ना जाए, थोड़ा पार्ट जा सकता है, पूरा का पूरा ना जाए। सो बी यहां पे थोड़ा सा एक रोल प्ले कर रहा है, वो बाउंड हो गया है ए के साथ, करेक्ट। कहीं ना कहीं आप थोड़ा बहुत समझ पाए होंगे। अब एक बार इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं, स्टेटमेंट कंक्लूजन है, एग्जाम्पल देख लेते हैं। Only rivers are seas, only rivers are seas, draw कैसे करेंगे? All seas are river, correct. So all seas are river, कोई दिक्कत नहीं। फ्यू, फ्यू मतलब some, some lakes are rivers, some lakes are rivers, correct. Few मतलब some, oceans are lakes, some oceans are lakes. Diagram ऐसा ही ड्रॉ किया होगा, मैं मानता हूं आप लोगों ने डायग्राम ऐसा ही ड्रॉ किया होगा। चलो कंक्लूजन पे आ जाते हैं। Some seas being lake is a possibility, some seas being lake is a possibility.
भैया देखो एक और चीज, जब भी ओनली का डायग्राम बनाओ, अब आपको यहां पे यह समझ में आ रहा है, अगर याद है तब तो ठीक है, डायग्राम को देख के समझ में आ रहा है क्या चीज ओनली में है, नहीं ना, तो बस एक छोटा सा चेंज मैं आपसे चाहूंगा कि इस पूरे डायग्राम में बस एक छोटा सा चेंज कर लो। जो चीज ओनली में है बाउंड, सेकेंड एंटिटी ना, जो चीज ओनली में है बाउंड उस पे लगा दो एक बहुत ही छोटी सी बिंदु, ताकि आपको यह याद रहे कि हां एस जो है वो ओनली में बंधा हुआ है। अब जरा एक बार आ जाते हैं कंक्लूजन पे। Some seas being lake is a possibility. Sea क्या लेक हो सकता है? नहीं, कभी नहीं, कदापि नहीं। Some rivers being ocean, some rivers being ocean is a possibility. हाँ, some part of river can be ocean, but पूरा का पूरा रिवर ओशियन में नहीं जा सकता। तो some rivers being ocean is a possibility, हाँ ये बात एकदम सही है, इसका आंसर हो जाएगा सेकंड फॉलोज, करेक्ट है। I hope only का कॉन्सेप्ट तो समझ में आ गया होगा। अब एक बार जरा जल्दी से देख लेते हैं ओनली अ फ्यू का कॉन्सेप्ट क्या कहलाता है। ओनली अ फ्यू का कॉन्सेप्ट क्या कहलाता है? देखो ओनली में और ओनली अ फ्यू में बहुत बड़ा चेंज है, छोटा सा नहीं, बहुत बड़ा चेंज है। यहां वाला ओनली और वहां वाला ओनली बिल्कुल भी सिमिलर नहीं है। अब जो बाउंडेशन वाली बात थी कि बी ए के साथ ही रिलेट करेगा किसी और के साथ, वो सब भूल जाओ ओनली अ फ्यू में। ओनली अ फ्यू में ऐसा कुछ नहीं चलता। ओनली अ फ्यू एकदम अलग है, ओनली एकदम अलग है। बच्चा क्या करता है, वो उन, उन दोनों ओनली को मिलाने की कोशिश करता है कि यहां पे भी तो सर बी ए से बाउंड हो जाएगा, ऐसा कुछ। यहां बाउंडेशन वाला कोई चक्कर ही नहीं है, सब आजाद है। ठीक है, जरा देखते हैं इसको आ, कैसे ड्रॉ करें या फिर कैसे समझें। सबसे पहले यार ओनली अ फ्यू को समझ लो कि ये होता क्या है। नोट कर लो इस बात को अपनी कॉपी में। Only a few A R B is a combination of, ये मिक्सचर है, दो स्टेटमेंट्स का मर्जर है, मिक्सचर है, कॉम्बिनेशन है। कौन सी दो स्टेटमेंट्स? पहली statement some A R B और दूसरी statement some A are not B. इन दोनों का मिक्सचर कहलाता है only a few A R B. इसको ड्रॉ कैसे करते हैं जरा एक बार देख लो। ए बनाया, बी बनाया, सम ए आर बी बना दिया, बना दिया ना, सम ए आर बी बना दिया। अभी some A are not B भी बनाना है, वो कैसे बनेगा? वो ऐसे बनेगा, some A are not B, A का कुछ हिस्सा, बी नहीं, some A R B, some A are not B. ये कंप्लीट डायग्राम क्या बोलता है? ये कंप्लीट डायग्राम बोलता है only a few A R B. समझ में आई बात? फिर से देख लो, ये कंप्लीट डायग्राम क्या बोलता है? ये कंप्लीट डायग्राम बोलता है only a few A R B, correct. एक बार फिर से देख लो, ए बनाया, सम ए आर बी बनाना है, सम ए आर बी बना दिया, और सम ए आर बी के बाद सम ए आर not be बनाना है, सम ए आर not be बना दिया। और ये पूरा का पूरा डायग्राम किसको डिनोट करेगा? Only a few A R B को डिनोट करेगा। ड्रॉ करना आ गया, अभी सिर्फ ड्रॉ करना सिखाया है, ड्रॉ करना आ गया, अभी अप्लाई करना सीख लो।
देखो भाई, अगर सम ए आर बी है तो तो पता ही है कि ए का कुछ हिस्सा बी है, और सम ए आर not be है तो अब यहां पे कुछ कॉम्प्लिकेशंस खड़े हो जाएंगे। क्या कि ऑल ए आर बी ये कभी भी सही नहीं हो सकता, ये हमेशा गलत होगा। क्यों? क्योंकि ए का पूरा का पूरा हिस्सा कभी भी बी में नहीं जा सकता because of this some part, correct. No A are B ये भी कभी सही नहीं होगा, ये भी गलत होगा क्योंकि some part of A is B. तो ये दोनों चीजें डेफिनेटली फॉल्स में चली जाएंगी। इस, इसके अकॉर्डिंग, इसके अकॉर्डिंग ए और बी के बीच में अगर रिलेशन की बात करें तो नो और ऑल डेफिनेटली फॉल्स हो जाएंगे। क्लियर है? दूसरी बात, दूसरी बात यहां पे लिख दे रहा हूं, some B are not A ये हो जाएगा सी एन डी। हमेशा याद रखना कि सम नॉट वाला जो रिलेशन होता है, सम नॉट वाला जो रिलेशन होता है वो एक तरफा, एक तरफा प्यार की तरह होता है, वन साइडेड लव। ए की तरफ से तो पता है कि हां बी के लिए मना है, some part of A is not B, A की तरफ से तो पता है, लेकिन बी की तरफ से तुम्हें कुछ भी नहीं पता है, ब्लैंक। बी की तरफ से कुछ भी नहीं पता, एक तरफा प्यार की तरह होता है। सम ए आर not B, ए की तरफ से हमें जानकारी है कि ए का कुछ हिस्सा बी नहीं है, लेकिन बी की तरफ से कुछ भी नहीं पता। पूरा का पूरा बी ए हो सकता है, पूरा का पूरा बी ए नहीं भी हो सकता है, some part of A, some part of B A हो सकता है, some part of B not A हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, anything is possible from B side. B की साइड से कुछ भी पॉसिबल हो सकता है, लेकिन ए की तरफ से हमें सिर्फ इतना पता है कि some A are not B. Some not के रिलेशन की बात कर रहा हूं मैं, वन साइडेड होता है, याद रखना। अब एक बार जरा देख लेते हैं। अच्छा, हमने पूरा का पूरा डायग्राम बनाया ना वो, ठीक है। तो अब ऑल बी आर सी बना दिया हमने, ऑल बी आर सी बना दिया, और फिर सम सी आर डी बना दिया, सम सी आर डी डायग्राम ऐसी बना होगा। अब जरा एक बार देख लेते हैं कि अपन कंक्लूजन की तरफ बढ़ते हैं। कंक्लूजन की तरफ पहला कंक्लूजन लिखा है some A are not B, some A are not B, ये डेफिनेटली ट्रू हो रहा है, है ना। यहां पे वो ओनली वाला कॉन्सेप्ट आया क्या कि बी बाउंड है ए के साथ? नहीं, करेक्ट। तो वो ओनली अलग है, ये ओनली अलग है, बाउंडेशन वाला यहां पे कोई सेंस नहीं है। वो चक्कर अलग चल रहा था, ये चक्कर अलग चल रहा है, ठीक है ना। दोनों को मिलाने की गलती मत करना प्लीज, रिक्वेस्ट है। All A are B, all A are B, अभी मैंने बताया कि सारा का सारा ए कभी भी बी में नहीं जाएगा because of some not part, तो ये डेफिनेटली फॉल्स हुआ। All A can be B, जब डेफिनेटली फॉल्स हो चुका है तो पॉसिबिलिटी भी गलत हो जाएगी। All B can be A, all B can be A, अभी बताया था कि बी की तरफ से कुछ भी नहीं पता है ए के लिए, और जब नहीं पता है तो फिर क्या हो जाएगा? सही। क्यों? क्यों? क्योंकि भाई बी का सम पार्ट ए है, बाकी का पार्ट ए हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। All B can be A possible है।
All C can be A, एक बार जरा डायग्राम देख लेते हैं। All C can be A, हाँ जा सकता है, <clears throat> ए के अंदर सी का पार्ट पूरा जा सकता है, डी का पार्ट पूरा जा सकता है, बस ए का पार्ट बी के अंदर पूरा का पूरा नहीं जाएगा। ठीक है, तो ऑल सी कैन बी एकदम सही है। अगला क्वेश्चन, अगला स्टेटमेंट देखते हैं, conclusion sorry, all D can be A, ये भी सही है, अभी मैंने बताया जब सी जा सकता है डी भी जा सकता है। Some A are not B is a possibility, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है भाई, some A are not B is a possibility. अभी हमने यहां पे देखो some A are not B सही किया है। जो चीज सही होती है या जो चीज गलत होती है उसकी पॉसिबिलिटी हमेशा गलत होती है। जो चीज सही होती है या जो चीज गलत होती है उसकी पॉसिबिलिटी हमेशा गलत होती है। पॉसिबिलिटी किसकी सही होती है? पॉसिबिलिटी सिर्फ और सिर्फ can not be determined वाले कंक्लूजन्स की सही होती है। जिनके बारे में कुछ ना कहा जा सके उनकी संभावनाएं सही होती हैं। जिनके बारे में आपने डेफिनेट आंसर दे दिया कि ये सही है या ये गलत है, उसके बारे में आप संभावना में कोई बात नहीं करेंगे, उसके बाद में उसके बारे में आप सिर्फ डेफिनेट में बात करेंगे, संभावना में बात नहीं करेंगे, तो पॉसिबिलिटी उनकी गलत होती है। तो ये इनके आंसर्स रहेंगे, ठीक है ना। चलो एक एग्जाम्पल देख लेते हैं ओनली अ फ्यू का। बाप रे बड़ा डरावना सा एग्जाम्पल है, बट डरना नहीं है, क्वेश्चन सॉल्व करना है। Only a few coronas are Covid, so corona, corona को सीआर लिख देते हैं, only a few corona are Covid, only a few corona are Covid, correct. Some, some not बना दिया, only a few. Some COVIDs are quarantine, some COVIDs are quarantine, and no quarantine is lockdown, no quarantine is lockdown, correct है। डायग्राम ऐसा ही बनाया होगा। कंक्लूजन देखते हैं, no lockdown being corona is a possibility. ध्यान से देखना, no lockdown being corona is a possibility, no lockdown being corona is a possibility मतलब क्या बोल रहा है कि कोरोना और लॉकडाउन में कोई भी संबंध ना हो। No lockdown being corona is a possibility, no lockdown being corona is a possibility. दोनों में कोई रिलेशन है? नहीं है। कोई रिलेशन पता चल रहा है? नहीं पता चल रहा है। कुछ भी लॉकडाउन और कोरोना के बारे में पता है अपने को? नथिंग, कुछ नहीं पता, तो पॉसिबिलिटी सही हो जाएगी। All corona can be Covid, all corona can be Covid. अभी मैंने बताया कि some part of corona is Covid and some part of corona is not Covid. तो some part of corona is not Covid ना, so all corona can be Covid, not possible. All corona can be Covid, not possible. इसका आंसर भी ऑप्शन नंबर वन सही है। उम्मीद करता हूं ये दोनों के दोनों जो टॉपिक्स थे या फिर कॉन्सेप्ट्स थे वो आपको समझ में आए होंगे। मेरे साथ एक बार कनेक्ट होने के लिए Shubham Garg reasoning Telegram channel है, इसको ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम चैनल का लिंक है t dot M E slash Shubham Garg reasoning, ठीक है ना। बाकी अगर मेरे साथ फ्री क्लासेस देखनी है Unacademy के एप्लीकेशन पे, तो पजल्स का क्लास चल रहा है सुबह आठ बजे डेली, फ्री क्लास है Unacademy के एप्लीकेशन पे, आठ बजे डेली पजल्स का क्लास चल रहा है। प्लस मॉक पेपर चल रहा है रीजनिंग का, कितने बजे? डेली सुबह दस बजे। दो सौ पचपन मॉक हम अभी तक कर चुके हैं, पिछले साल से 2021 से लगातार हम मॉक चला रहे हैं, नॉन स्टॉप मॉक चला है। 255 मॉक अभी तक कंप्लीट कर चुके हैं, 256 मॉक आगे होते रहेंगे, मतलब लगातार मॉक चल रहे हैं, गिनती बढ़ती चलेगी, 300 हो जाएगा, 400 हो जाएगा, गिनती नहीं रुकेगी। तो 10 बजे आपका ये मॉक वहां पे डेली होता है, ठीक है। तो इन दोनों सेशंस में आप जुड़ सकते हैं हमारे साथ। बाकी प्रोफाइल फॉलो कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। session कैसा लगा एक बार बताइएगा, session को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, कमेंट सेक्शन बताइएगा कि लगा कैसा session, कॉन्सेप्ट कैसा लगा, कोई डाउट है या नहीं है, क्लियर हुआ डाउट, कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ या नहीं। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, ठीक है ना। और मेरे साथ जुड़ने के लिए एक बार प्रोफाइल फॉलो कर लेना और टेलीग्राम चैनल फॉलो कर लेना, ठीक है। चलो bye bye, take care, see you in the classes, bye.